लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश में सियासी सरगर्मियाँ काफी तेज हो चुकी हैं। उत्तर प्रदेश में हाल ही में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन हुआ है कांग्रेस का, और अब कांग्रेस पार्टी पूरी ताकत के साथ राज्य में एक्टिव नजर आ रही है। खासतौर से प्रदेश की वीवीआईपी लोकसभा सीट रायबरेली। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं कि रायबरेली पर गांधी परिवार का कब्जा रहा है। गांधी परिवार के सदस्य यहां से चुनाव लड़ते हुए नजर आए हैं, जीत हासिल करते हुए नजर आए हैं। लेकिन इस बार कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी ने यह साफ कर दिया कि वह अब लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी। उम्र संबंधी समस्याओं से वह जूझ रही हैं। इसी के चलते स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का हवाला देते हुए सोनिया गांधी इनकार कर चुकी हैं। लेकिन अब यहां पर इंतजार ये किया जा रहा है कि आखिरकार रायबरेली सीट से चुनाव कौन लड़ेगा, कांग्रेस नेता rahul gandhi या फिर पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi vadra। ऐसे में देखा जाए तो priyanka gandhi vadra को लेकर एक बार फिर से मांग तेज हो चुकी है। जानकारी दे दें कि हाल ही में एक पोस्टर सामने आया है। कांग्रेस के सियासी पोस्टर रायबरेली में दिखाई दिए हैं, जिस पर कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi vadra की तस्वीर देखी जा सकती है, जिसके बाद से इस सीट को लेकर कयास लगने शुरू हो चुके हैं। रायबरेली में कांग्रेस के जो पोस्टर लगाए गए हैं उन पर भूतपूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस संसदीय दल के अध्यक्ष सोनिया गांधी और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi की तस्वीर लगी हुई है और इस पर लिखा गया है, रायबरेली की यही पुकार प्रियंका गांधी जी अब की बार। ऐसे में अब यहां पर बैनर पोस्टर से कयास तेज हो चुके हैं कि कहीं ना कहीं प्रियंका गांधी को ही मैदान में उतारा जा सकता है। दावा यह है कि ये पोस्टर दिल्ली विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र नेता ऋषभ राघवेंद्र वाजपेयी ने लगवाया है। रायबरेली में प्रियंका गांधी के पोस्टर लगने के बाद उनके इस सीट से चुनाव लड़ने के कयास तेज हो चुके हैं और पहले ही यूपी कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय साफ कर चुके हैं कि प्रियंका गांधी या फिर rahul gandhi यहां से चुनाव लड़ सकते हैं और चुनाव लड़ने की वह अपील भी कर चुके हैं। अब देखना होगा कि रायबरेली जो कांग्रेस का गढ़ रही है, इस सीट को बचाए रखने के लिए क्या प्रियंका गांधी इस विरासत को संभालती हुई नजर आएंगी? क्या जिम्मेदारी अब यहां पर priyanka gandhi vadra को सौंपी जाएगी? सवाल तो यहां पर यह भी है कि अगर उन्हें ये जिम्मेदारी सौंपी जाती है तो क्या वह उतरना पसंद करेंगी? इस पर फैसला खुद प्रियंका गांधी ही लेंगी। आपको जानकारी दे दें कि उनके पति रॉबर्ट वाड्रा भी यही चाहते हैं कि प्रियंका गांधी को अब लोकसभा चुनाव लड़ने चाहिए। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news।